ये बात बिल्कुल सही है कि पहले के किसी भी एरा के मुकाबले आज के टाइम पे म्यूज़िक और म्यूज़िक प्रोडक्शन परस्यू करना सबसे ज़्यादा आसान है। इनफैक्ट हम में से कई लोग अब इसे फीजिबल फुल टाइम प्रोफेशन के तौर पे भी देख सकते हैं। लेकिन फिर भी एक बात हमें समझना बहुत ज़रूरी है कि परस्यू चाहे कोई भी आज कर सकता है म्यूज़िक और म्यूज़िक प्रोडक्शन, लेकिन अगर लंबे वक्त तक टिके रहना है, लाइफ के जो डिफ़िकल्ट फेज आते हैं उनके थ्रू सर्वाइव करके निकलना है सिर्फ म्यूज़िक करते हुए, तो इन that case मेरे हिसाब से एक बेसिक फाइनेंशियल थ्रेशोल्ड है, एक लिमिट है, उसको क्रॉस करके उससे ऊपर तो आना पड़ेगा। अदरवाइज़ क्या होता है, एक कांस्टेंट थ्रेट दिमाग में बना रहता है कि अगले महीने पैसे कहाँ से आएंगे, ये जो काम मुझे मिला है वो चला गया तो। तो कॉन्स्टेंटली अगर फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी आपके दिमाग पे मंडरा रही हो, ऐसे में ये क्रिएटिव काम है, इसके लिए हमारे दिमाग का फ्री होना, रिलैक्स्ड होना, दिमाग में क्रिएटिव थॉट्स के लिए जगह होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मेरी माने तो एक परसेंट या शायद उससे भी बहुत कम म्यूजिशियंस जो हैं वो उतना कमा पाते हैं कि जिससे उनकी टोटल अर्निंग है वो सिर्फ और सिर्फ म्यूजिक से ही निकल रही हो। You may argue कि नहीं, मैं तो बहुत सारे म्यूजिशियंस को जानता हूँ जो सिर्फ म्यूजिक करते हैं, बात सही है, लेकिन उतनी अर्निंग कि जिसमें ऐशो आराम की ज़िंदगी जी जा सके सिर्फ म्यूज़िक की कमाई से, ऐसे बहुत ही कम म्यूजिशियंस हैं। तो ये वीडियो बना रहा हूँ मेरे उन दोस्तों के लिए जो कि middle class, low middle class background से हैं, म्यूज़िक के फील्ड में एंटर कर चुके हैं अभी या फिर आगे करने का सोच रहे हैं, काफ़ी सारी मिसअंडरस्टैंडिंग के साथ आते हैं, मिस इन्फॉर्मेशन के साथ आते हैं और गलत एक्सपेक्टेशंस लेके फील्ड में एंटर करते हैं। इस वीडियो में बताऊंगा आपको ऐसी चार बातें जिससे कि आपको इंडिया में अभी म्यूज़िक का करियर वाइज सीन कैसा है वो क्लियर हो, सो that आप एक बेटर प्लान बनाकर इस फील्ड में एंटर कर सको। सबसे पहली बात कि म्यूज़िक प्रोडक्शन का ड्रीम परस्यू करना, इसके मुकाबले जो कंटेम्प्रेरी दूसरे फील्ड्स हैं ये थोड़ा रिलेटिवली एक्सपेंसिव है। यहाँ आपको अगर सिर्फ सीखना ही है, आगे परस्यू करो ना करो वो तो सेकेंडरी बात है, सिर्फ सीखने के लिए भी आपके पास एक बेसिक Home Studio होना चाहिए। इक्विपमेंट भले सस्ते हो गए हैं, काफ़ी सारे चीप इक्विपमेंट्स के ऊपर मैं भी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन एक बेसिक इन्वेस्टमेंट तो वहाँ पे भी लगता है और कंप्यूटर भी आप ऐसा वैसा यूज़ नहीं कर सकते, थोड़ा पावरफुल तो होना चाहिए। इसके अलावा सीखने के जो रिसोर्सेज हैं बाकी फील्ड के मुकाबले कम है। आप देखो कॉलेजेस कम है और जो थोड़ी बहुत भी हैं उनमें फ़ीस काफ़ी हाई है। चलो यूट्यूब पे काफ़ी सारी फ्री इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, आप फ्री में सीखने का सोच रहे हो तो उसमें भी पैसा नहीं लग रहा, पर टाइम तो आपको देना पड़ेगा। ये चीज़ ऐसी नहीं है कि आपको दो तीन महीने के अंदर कंप्लीटली समझ में आ जाएगी, बहुत सालों की प्रैक्टिस लगती है तब जाके कहीं लोगों को पसंद आए उस क्वालिटी का म्यूज़िक हम क्रिएट कर पाते हैं। और म्यूज़िक भी ऐसे ही तो लोगों तक पहुंचेगा नहीं, वीडियोस बनाने पड़ते हैं, वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव। और अगर आप सोचते हो कि आप खुद बना लोगे तो वहाँ पे अगेन वीडियो के इक्विपमेंट खरीदने पड़ेंगे, वीडियो प्रोडक्शन सीखना पड़ेगा, वहाँ पे भी पैसा लगने वाला है, वहाँ पे भी काफ़ी सारा टाइम लगने वाला है। तो एक सिंपल सा ड्रीम जो है उसके पीछे काफ़ी कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म जो है वो बैकग्राउंड में चल रहा है। इसके मुकाबले कुछ दूसरी फील्ड हैं, अगर उससे कंपेयर करें तो सपोज़ किसी को डिजिटल मार्केटिंग में आगे बढ़ना है, किसी को एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड काम में आगे बढ़ना है, किसी को ग्राफिक डिज़ाइनिंग, किसी को कंटेंट राइटिंग। मैं इन फील्ड्स को डाउन प्ले नहीं कर रहा, ऐसा नहीं कह रहा कि यहाँ पे बिल्कुल किसी भी रिसोर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, इन्हें सीखने में मेहनत नहीं लगती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन कंपेयर टू म्यूज़िक प्रोडक्शन यहाँ पे आप बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट में सीखना शुरू कर सकते हैं और इवन बिगिनर लेवल पे इन सब फील्ड्स में अर्निंग की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं if we compare it with music production. दूसरी बात ये कि it takes a lot longer before you start earning from music. आपके खुद के गानों की तो मैं अभी बात ही नहीं कर रहा कि आप अपने गाने बना रहे हो और लोग आपको पैसे दे रहे हैं, उसकी नहीं। दूसरे आर्टिस्ट के लिए गाने प्रोड्यूस करके भी कमाने में एटलीस्ट चार से पाँच साल का वक्त ऑन एवरेज हर किसी को लग जाता है। और अपने पैर जमाने की अगर बात है, खुद को एस्टैब्लिश करने की बात है, तो ऑन एवरेज आप आठ से दस साल का टाइम मान के चलो, उतना तो लग ही जाता है हर किसी को। अब आप बताइए, आप में से कितने लोगों की फैमिली इतनी फ्रीडम देना अफोर्ड कर पाएगी कि बेटा बस तू म्यूजिक कर, पैसों की कोई चिंता नहीं है। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आप में से कितने लोग उतने टाइम तक सर्वाइव कर पाओगे बिना किसी एडिशनल इनकम के। तीसरी बात, अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि हम बहुत से आर्टिस्ट को जानते हैं जो कि मेन स्ट्रीम म्यूजिक इंडस्ट्री में नहीं है, लेकिन फिर भी म्यूजिक में तो बने हुए हैं, बहुत सालों से बने हुए हैं, जिसमें से आपका भाई भी एक है। तो ये लोग कैसे कर पा रहे हैं? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ तीन कैटेगरी के लोग जो कि इस फील्ड में टिके हुए हैं थोड़े टाइम से और किस वजह से वो लोग टिके हुए हैं ये भी समझने की कोशिश करते हैं। पहला group, as you can assume, जो खानदानी रईस हैं, जिनकी सात पीढ़ियाँ भी ना कमाएं उनको कोई टेंशन नहीं है, ऐसे लोग तो कर ही रहे हैं। सेकेंड ग्रुप है खानदानी म्यूजिशियंस का, जहाँ पे फैमिली को ऑलरेडी पता ही है कि what it takes to become a professional musician, कितना वक्त, कितने सालों की मेहनत लगती है एक प्रोफेशनल म्यूजिशियन बनने में, तो उनके पास फैमिली का मॉरल सपोर्ट तो है। दूसरा उनको एडवांटेज ये है कि जहाँ तक हुनर हासिल करने का सवाल है, स्किल डेवलपमेंट का सवाल है, तो वहाँ पे वो अपनी तरह बीस बाईस साल में नहीं जाग रहे, उनका बचपन पूरा इसी काम में बीता है। तो by the time they are 18, 20, 22 अपनी आर्ट में वो पक्के हैं। क्योंकि फैमिली ट्रेडिशनली म्यूजिक कर रही है तो ऑलरेडी नेटवर्क एस्टैब्लिश्ड होता है, थोड़े बहुत लोगों से जान पहचान होती है, तो उस जान पहचान के थ्रू छोटा मोटा काम करके अपना घर वो चला सकते हैं, एटलीस्ट उतना तो कमा ही लेते हैं। अब तीसरे ग्रुप की बात करूं जिसमें नाचीज़ भी शामिल है, तो वो उन लोगों का है जो अर्निंग का दूसरा सोर्स भी रखते हैं और जिनकी फैमिली में कोई उन पे डिपेंडेंट नहीं है, उनकी जो बाकी की फैमिली के मेंबर्स हैं वो लोग सेल्फ सफिशिएंट हैं। इसे मैं अगर और विस्तार से समझाऊं तो इस चैनल को लंबे टाइम से फॉलो करने वाले लोग शायद जो मेरा शुरुआत का स्ट्रगल का फेज़ है उसके बारे में जानते होंगे, लेकिन फिर भी जो नए लोग हैं उनके लिए मैं क्विकली बता देता हूँ। जब मैं दस ग्यारह साल का था तब मेरे पिताजी का देहांत हुआ, उसके एक साल बाद मेरे छोटे भाई की डेथ हुई। मेरी मम्मी एक हाउसवाइफ थी, 45 की एज में उन्होंने काम करना स्टार्ट किया सो that मेरी पढ़ाई का खर्च जो है वो उठा सकें और जो सारी कमाई थी वो मुझे इंजीनियर बनाने में लग गई। तो भाई अब किस मुंह से कहें कि अब हमें म्यूज़िक फॉलो करना है। तो देखो इमोशनल स्टोरी पूरी रेडी है रियलिटी शो के जजेस को रुलाने के लिए, लेकिन आज मैं आप लोगों को मैं कितना प्रिविलेज्ड भी रहा हूँ, कितना लक फैक्टर ने भी काम किया है वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ सो that कोई गलत फहमी किसी के दिमाग में ना रहे। तो म्यूज़िक परस्यू करने के शुरुआत के छः साल में मैं साइड बाय साइड जॉब कर रहा था, पहले बता चुका हूँ। और जॉब भी मुझे कैसी मिली, बिल्कुल कम एक्सपीरियंस के साथ मुझे साउंड रिकॉर्डिंग के फील्ड में जॉब मिली, somewhat related to music production. तो मैं काम पे सीख भी रहा हूँ, वो काम करने के मुझे पैसे भी मिल रहे हैं, भले थोड़े बहुत मिल रहे हैं बट एटलीस्ट मैं सीख तो रहा हूँ। ऐसा लक हर किसी के लाइफ में काम नहीं करता। दूसरा प्रिविलेज कि जितना भी पैसा कमा रहा हूँ वो सारा का सारा अपने आप पे री इन्वेस्ट कर रहा हूँ। मैं ये कह चुका हूँ कि मैंने अपने स्टूडियो की एक भी चीज़ अपने घर से पैसे मांग के नहीं ली, लेकिन दूसरी सच्चाई ये भी है कि घर में ज़्यादा फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट भी नहीं कर रहा था, जितना भी कमा रहा था मैं खुद पे ही इन्वेस्ट कर रहा था। एक और मेरी प्रिविलेज ये रही कि कई लोग के पेरेंट्स मैं जानता हूँ कि सब कुछ होने के बावजूद भी बच्चों को वो रिस्क ही नहीं लेने देते। उनको चिंता रहती है कि कमाएगा कैसे, आगे जाके इसमें कोई स्कोप नहीं है, तो उनका ड्रीम जो है वो फॉलो नहीं करने देते। मेरी मम्मी भी टेंशन में थी, but despite all that she allowed me to do whatever I wanted to do. इसको भी मैं अपना लक मानता हूँ, इसको भी मैं अपना प्रिविलेज मानता हूँ। एक और प्रिविलेज, कई लोग की शादी हो जाती है, उसके बाद उनको कन्वेंशनल जॉब पकड़नी पड़ती है, क्योंकि अब खुद के साथ साथ बीवी है, फिर बच्चे हो जाते हैं, पूरे फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके कंधों पे आ जाती है और सिर्फ म्यूज़िक से घर चला पाना ऐसे में पॉसिबल नहीं होता। मेरी भी शादी हो चुकी है बट my wife earns. मेरी मम्मी अब जाके रिटायर हुई, अभी तक तो वो भी कमा रही थी, तो वो लोग अपना अपना खर्च निकाल रहे थे, मैं अपने खुद के लिए कमा रहा था। मेरे ऊपर बाकी लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, so that I could focus my entire attention towards my dream. और चौथी और आखिरी बात ये कि पॉपुलर और फेमस आर्टिस्ट तो ठीक है, नॉर्मल म्यूजिशियंस भी लंबे टाइम तक इसीलिए सर्वाइव कर पाते हैं क्योंकि हमारे पास अर्निंग का जो है सिर्फ एक सोर्स नहीं होता, बहुत सारे सोर्सेज होते हैं। फेमस एग्जाम्पल्स में आप देखो कि जितने भी बड़े-बड़े कंपोजर्स हैं, अब धीरे-धीरे खुद का रिकॉर्ड लेबल निकालने लगे हैं। आप देखो जैसे फॉर एग्जांपल रहमान सर का एग्जांपल लेते हैं तो उनका of course as a composer एक करियर है, उसके अलावा भी बहुत सारे वेंचर्स हैं। अब उन्होंने डायरेक्शन भी स्टार्ट किया, फिल्में बनाना स्टार्ट किया है, क्योंकि नाम का एक मल्टी चैनल नेटवर्क है, रहमान सर उसका भी एक इंटीग्रल पार्ट है। शंकर महादेवन सर की अगर बात करें तो Shankar Ehsaan Loy, that is one of his venture. उसके अलावा आप उनका पर्सनल जो सिंगिंग करियर है उसको सेपरेटली देखें, then he has his own academy, तो वहाँ से रेवेन्यू जनरेट होता है। ऐसे ही और जितने भी बड़े म्यूजिशियंस हैं या म्यूजिक से रिलेटेड काम करने वाले जो लोग हैं, अपने को नहीं पता होता, लेकिन हर कोई कुछ ना कुछ साइड बाय साइड कर ही रहा होता है, क्योंकि अपना फील्ड ऐसा नहीं है जहाँ पे 58 60 की एज में अपन रिटायर हो गए, उसके बाद पेंशन आने वाला है लाइफ टाइम तक। कभी ना कभी अपनी एक्सपायरी डेट आएगी, उसके बाद लोग भूल जाएंगे। तो हमें अभी से सोचना पड़ेगा कि उस दौर में कैसे सर्वाइव करेंगे। चलिए अब थोड़े छोटे लेवल का एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, अपनी बात करता हूँ। तो जब मैंने जॉब क्विट की, उसके बाद कई लोगों को लगा अरे भैया आप तो अब फुल टाइम म्यूज़िक कर रहे हो, मज़े ही मज़े। मज़े कुछ नहीं थे। मैंने फोटोग्राफी के कई सारे प्रोजेक्ट्स किए, मैं वीडियो शूट करने के लिए जाता था, स्टेज शोज़ वैसे वाले नहीं, कोई बड़े हमारे कॉन्सर्ट नहीं हो रहे थे, ऐसी चीज़ें जो मुझे पसंद नहीं थी पहले करनी, शादियों में परफॉर्म करना, कैफ़ेज़ में परफॉर्म करना, I use to look down upon these things. थोड़ी अकड़ थी मुझमें कि मैं नहीं परफॉर्म करूंगा इन सारी जगह पे, तो मैंने सारी चीज़ें की। जिंगल्स बनाने के ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स जो लिरिक्स सुन के मुझे ही हंसी आए, गाने में हंसी आए, मैं मना कर देता था जो पहले, बाद में सारे प्रोजेक्ट्स ले नहीं भेजो, मैं सब गाऊंगा, सब करूंगा। And most importantly I have this YouTube channel और इसके थ्रू मैं रेवेन्यू के और कई सारे सोर्सेज जनरेट कर पाया हूँ। तो इतनी लंबी कहानी सुनाने का पर्पज़ यही है कि मैं भी मानता हूँ कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ rich class can pursue music and music production, हर कोई कर सकता है, लेकिन आप जिस भी किसी इंसान को फुल टाइम म्यूज़िक परस्यू करता हुआ देख रहे हो, ये मान के चलो कि हर एक की लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है और हर एक बहुत मेहनत कर रहा है वो चीज़ ओवरकम करने के लिए। तो सिर्फ ये सोच के आ जाना कि मैं बस गाने बनाऊंगा और पैसों की बरसात होगी, ऐसा नहीं होने वाला है। You will have to be very creative. सिर्फ म्यूज़िक बनाने में क्रिएटिव होने की बात नहीं कर रहा, सर्वाइवल के नए नए तरीके ढूंढ निकालने के लिए हर बार कोई नया प्रॉब्लम आएगा, हर बार आपके प्लान्स जो हैं वो बिगड़ेंगे, and every time you will have to come up with a more innovative, more creative idea कि आप सर्वाइव कर सको और लाइफ टाइम के लिए म्यूज़िक परस्यू कर सको, उसके लिए एक फाउंडेशन तैयार कर सको। तो ये सारी बातें ध्यान में रखिए, अच्छे से प्लानिंग करके इस फील्ड में आइए। माइंडसेट अगर सही होगा और हमारे पास क्या नहीं है उसके ऊपर फोकस कम, और जो चीज़ें ऑलरेडी हैं उसके लिए ग्रैटिट्यूड होगा, तो I am sure आप कुछ ना कुछ रास्ता निकाल लोगे। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको कुछ यूज़फुल मिला होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए it's goodbye from me. Be good, do good, serendipity will follow.